दोस्तो नमस्कार इस वीडियो से हम सेखेंगे इंटरनेट की स्पीड को मापना यानि हम इस वीडियो से जानेंगे किस परकार हम अपने फॉन, लैप्टॉप, कम्प्यूटर पे इंटरनेट की स्पीड को मापना ताकि हम जान सकें कि कौन से कंपनी, कौन से इंटरनेट प्रदाता सबसे अच्छी स्पीड दे रहे हैं अभी हमारी करेंट स्पीड कितनी है हमें इस बारे में जानकारी चाहिए तो कैसे इसको मापा जाता है यह सब कुछ इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे और बहुत आसान है तो आईए शुरू करते हैं वीडियो दोस्तों आप अपने फॉन पे या लैपटॉप या कंप्यूटर कहीं भी आप इसको एपलाई कर सकते हैं आपको सबसे पहले गूगल क्रोम या जो भी आप इंटरनेट के लिए ब्राउजर यूज करते हैं उसे उपन करिए जैसे यहां लैपटॉप या कंप्यूटर पे मैं अभी गूगल क्रोम को उपन किया यहां पर आपने एड्रेस बार में आपने लिखना है यहां पर आपने लिखना है www.speedtest.net इसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन से भी आप प्रापत कर सकते हैं यह लिखने के बाद आप एंटर कर दीगे जैसे आप एंटर करेंगे तो speedtest का यह page open हो जाएगा यह एक website है जो आपकी internet की speed को मापती है और बिल्कुल फिर आपको result provide करेगी इसमें कुछ add आएंगी और साथ में बीच में आपको आपने के लिए एक tool मिलेगा एक button मिलेगा दोस्तों यह page जब आपके mobile phone में या laptop या computer में open हो जाएगा हमने क्या किया Google Chrome open किया Google Chrome में address bar में लिखा www.speedtest.net उसके बाद हम इस go button पे क्लिक कर देंगे और इसके बाद हम wait करेंगे अभी हमारा computer internet की speed को माप रहा है इसमें दो तरह के result हमें provide होंगे download और upload यानि internet की speed को मापा जाता है दो तरह से downloading speed और uploading यानि जो कुछ भी आप download करते हैं वो और uploading जो आप अपने system से internet ये server में upload करते हैं तो अभी downloading speed जो है हमारी अभी 10.67 mbps है और uploading speed अभी active है अभी इसका result आना वाकिए है तो दोस्तो result तयार है जब यह पूरी तरह से आपको screen पर दिखाएगा कि download की जो speed थी वो 10.67 mbps है और upload की 1.39 यानि अगर आप कुछ डाउनलोड करते हैं तो speed से download होगा अगर upload करते हैं तो speed से upload होगा दोस्तों अगर आपके वीडियो अच्छा लगे तो खुब यार आपके अच्छा लगे। झाल झाल